धनवान होना सफल होने का एक मायना माना जाता है। कुछ लोग होते हैं बॉर्न विथ गोल्डन स्पून, लेकिन जैसे ये गोल्डन स्पून वाले बच्चे बड़े होते हैं, अक्सर पिता की दौलत को लुटा देते हैं। इसका बस एक ही कारण है, पिता की दौलत का घमंड। लेकिन क्या इसे कमाने में उनका कोई योगदान है? नहीं। तो फिर chanakya की इस बात पर गौर करना। पिता की दौलत पर क्या घमंड करना? मज़ा तो तब है जब दौलत अपनी हो और घमंड पिता करे। आज हम जानेंगे कुछ ऐसी बातें जो आपको सफलता तक पहुंचाने में मदद करेंगी। chanakyaneeti के अनुसार बुरी आदतें सिर्फ और सिर्फ हानि ही पहुंचाती है, इसीलिए अच्छी बातों को आदत बनाना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली बात, समय का महत्व जानो। हर व्यक्ति को समय की कीमत जाननी चाहिए। समय कभी भी किसी के लिए नहीं रुकता, इसलिए जो समय एक बार गुजर जाता है वो लौटकर कभी नहीं आता। समय पर लिए गए सही निर्णय सफलता पाने का सबसे महत्वपूर्ण भाग है। जो समय का लाभ उठाने के लिए तैयार रहते हैं वे अपने लक्ष्यों को पूरा करने में कामयाब होते हैं। दूसरी बात, मेहनत से मत घबराओ। आलस एक ऐसा अवगुण है जो व्यक्ति को कभी सफलता प्राप्त नहीं करने देता है। आलस को अपनाने वाला व्यक्ति अवसरों का लाभ उठाने से वंचित रहता है। जीवन में यदि सफलता प्राप्त करनी है तो मेहनत करने से कभी नहीं घबराना चाहिए। इसके बिना सफलता संभव नहीं है। तीसरी बात, दृढ़ आत्मविश्वास। मैदान में हारा हुआ फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ कभी नहीं जीत सकता। आपका आत्मविश्वास ही आपकी पूंजी है। इसे किसी भी कीमत पर ढलने मत देना, चाहे कुछ भी हो जाए। और अब आखिरी बात, हमेशा वर्तमान में रहना चाहिए। हमें भूतकाल के बारे में कभी पछतावा नहीं करना चाहिए और ना ही भविष्य की अतिरिक्त चिंता करनी चाहिए। जो हो गया हम उसे नहीं बदल सकते, जो होने वाला है हम नहीं जानते। तो जो हमारे हाथ में है वो बस वर्तमान है। वर्तमान के अच्छे काम अच्छा भविष्य ही बुनते हैं। अगर आप अपने जीवन में इन चंद चीज़ों को अपना लें तो मजाल है कि कोई आपको सफल होने से रोक पाए।